नमस्कार, CNEWS BHARAT में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ऋचा सिंह। हरियाणा और जम्मू-कश्मीर में विधानसभा चुनाव हो गए हैं और चुनाव नतीजे भी सामने आ चुके हैं। हरियाणा में जहां bjp ने जीत का परचम लहराया है, तो वहीं जम्मू-कश्मीर में इंडिया गठबंधन ने बाजी मारी है। वहीं इस बीच राहुल गांधी काफी चर्चा में बने रहे। दरअसल आजकल मीडिया में इस बात के बहुत चर्चे थे कि कांग्रेस नेता राहुल का मेकओवर हो गया है। राहुल गांधी की बातें देश की जनता प्रधानमंत्री से भी ज्यादा सुन रही है। कांग्रेस नेता सुप्रिया श्रीनेत ने तो बाकायदा सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए राहुल गांधी और narendra modi हैंडल के आंकड़ों की तुलना करते हुए इसे साबित भी किया था। इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती कि राहुल गांधी आजकल कुछ भी बोलते हैं। सभी नेशनल टीवी चैनल उनको कवर करते हैं क्योंकि जनता उन्हें सुनना चाह रही है। पर जब आप बेवजह की बातें करने लगते हैं तो जनता के लिए वे बातें वाकई में ओवरडोज हो जाती हैं। जी हाँ, क्या ऐसा ही कुछ राहुल गांधी के साथ भी हुआ है? क्योंकि जम्मू में नेशनल कॉन्फ्रेंस जैसे एक मजबूत साथी के समर्थन होने के बाद कांग्रेस का वहां से सफाया हो गया है। कांग्रेस को जम्मू में केवल एक मुस्लिम प्रत्याशी वाली सीट ही मिल सकी है, जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने जम्मू की कई सीटें हिंदू प्रत्याशी खड़े कर ही जीत ली है। यहां तक कि जम्मू कश्मीर bjp प्रेसिडेंट रविंद्र रैना को भी हराने वाला नेशनल कॉन्फ्रेंस का एक हिंदू प्रत्याशी ही है। यहां हिंदू प्रत्याशी और मुस्लिम प्रत्याशी का नाम इसलिए लिया जा रहा है ताकि ये बताया जा सके कि वोटों का ध्रुवीकरण कम से कम जम्मू में हिंदू मुस्लिम के नाम पर नहीं हुआ है। इसके बावजूद जम्मू में कांग्रेस की दाल नहीं गली। आपको बता दें कि राहुल गांधी ने इस बार के चुनाव में bjp में चुनाव प्रचार के महारथी कहे जाने वाले प्रधानमंत्री मोदी से भी कहीं अधिक रैलियां, सभाएं और रोड शो किया, पर जाट बेल्ट तक में कांग्रेस की हालत खराब रही। कांग्रेस की लहर के बावजूद bjp अगर हरियाणा में तीसरी बार पूरे बहुमत के साथ अगर सरकार बनाने जा रही है तो इसका मतलब है कि राहुल गांधी का करिश्मा काम नहीं किया। उनकी, जबकि उनके साथ उनकी बहन प्रियंका भी पूरी तरह से लगी हुई थी। तो वहीं जम्मू में भी अब तक की सबसे बड़ी हार कांग्रेस को देखने को मिली है। कांग्रेस जम्मू-कश्मीर में 32 सीटों पर चुनाव लड़ी, जिनमें से 10 सीटों पर मुस्लिम कैंडिडेट उतारे और 22 हिंदुओं को टिकट दिया। पर जम्मू में कांग्रेस को एक भी सीट नहीं मिली, जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस को कुल 42 सीटों पर जीत मिली है। मतलब साफ है कि कांग्रेस की स्थिति bjp से तो खराब रही है। इसका एक और मतलब निकलता है कि जम्मू-कश्मीर में कांग्रेस को मिली सीटें भी नेशनल कॉन्फ्रेंस की बदौलत ही आई हैं। जाहिर है हरियाणा और जम्मू में कांग्रेस को मिली हार से राहुल गांधी के भाषणों और मुद्दों को तो टारगेट किया जाएगा। साथ ही ये भी जाहिर है कि राहुल गांधी की बातें लोगों को अब ओवरडोज हो रही हैं। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए CNEWS BHARat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।